दोस्तों, एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन जो हमारे ज़िंदगी का एक बहुत ही ख़ास हिस्सा है, उसी एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन के बहुत से ऐप्स के साथ हमारी जानकारी है, लेकिन इसी किसी किसी ऐप्स बहुत ही यूनिक होता है और उसके थ्रू हम लोग बहुत मज़े से यूज़ कर सकते हैं और दोस्तों को भी स्टैंड कर सकते हैं। वैसे ही कुछ स्पेशल यूनिक सा एप्लीकेशंस लेके आज मैं आपके सामने आई हूँ, तो चलिए मिस मत कीजिए इस वीडियो को, पूरा देखिए। Welcome to our channel key of education zone, जहाँ पे आज मैं आपको ऐसे कुछ खास applications ऐप्स के बारे में बताऊंगी जो android phone को बहुत मज़ेदार और बहुत ही यूज़फुल कर देंगे। उसके पहले वाला जो ऐप्स है वो ऐप्स है हमारे कैम फाइंड। कैम फाइंड नाम से ही आपको पता चल रहा है, जी हाँ, ये देखिए मैं इसको पूरा यू हमारे प्ले स्टोर में ये मिल जाएंगे और ये फ्री एप्लीकेशंस है। इस कैम फाइंड में कैमरा लगा है और जिस कैमरे से आप कुछ फोटोग्राफ्स लेंगे और उसका डिटेल आप तक पहुंच जाएंगे, है ना ये बहुत मज़ेदार। तो यही है हमारे कैम फाइंड। इसका डिटेल मैं आपको दिखा देती हूँ। रेट तो बहुत अच्छे नहीं है, लेकिन कितने लोगों ने इंस्टॉल किया है और कितना इसका हमारे साइज़ है ये आपको यहाँ से पता चल रहा है। तो दोस्तों, इसको मैं पहले इंस्टॉल कर रही हूँ। मैं हर एक एप्लीकेशन यहाँ पे इंस्टॉल करूँगी और उसको यूज़ करके दिखाऊंगी ताकि आपको सुविधा मिले। जस्ट बहुत से वीडियोस तो ऐसे भी रहते हैं जहाँ पे जस्ट नाम बता के छोड़ देते हैं और उसको यूज़ करके, लेकिन कहाँ से मिल रहा है, कैसे आप इंस्टॉल कर रहे हैं, अगर मैं ये भी दिखा दूँ आपको तो यूज़ करने में आपको मज़ा आ जाएगा और कोई दिक्कत भी नहीं होगा, है ना। इसलिए मैं अपने वीडियोस में इसी तरीके से देती हूँ, सिर्फ और सिर्फ उसका यूज़ दिखा के छोड़ती नहीं, उसको इंस्टॉल कीजिए, किस तरीके से ओपन कर रहे हैं और किस तरीके से यूज़ कर रहे हैं, पूरा डिटेल दिखाती हूँ। तो यहाँ पे मेरी कैम फाइंड है पहला एप्लीकेशंस जो मैंने पहले ही बताई हूँ, बहुत ही यूनिक सा एप्लीकेशन है। इस कैम फाइंड को जब मैं इंस्टॉल कर ली, मैं पहले ही बताई हूँ, फिर से बता रही हूँ, मैं जो भी applications के बारे में आपको यहाँ पे बताती हूँ मैक्सिमम टू मैक्सिमम क्यों हर एक वीडियो ही आपके रहते हैं जो फ्री ऐप्स को लेके ही रहते हैं। मैं फ्री ऐप्स को ही बताती हूँ, तो ये भी आपका फ्री ऐप्स है। देखिए ये इंस्टॉल्ड हो गया, अब मैं इसको ओपन कर रही हूँ।
देखिए ओपन कर रही हूँ मैं। ओपन करके इसको कुछ परमिशंस देना होता है। क्या परमिशंस? ऑब्वियसली आप समझ रहे हैं, ये कैम लेगा तो कैमरे को आपको परमिशन देना ही है। तो उस कैमरे के परमिशन को देने के बाद ये देखिए यहाँ से ये ट्यूटोरियल आया था, ये मैं इसको स्किप कर दी। जस्ट मैं कंटिन्यू करती हूँ कैमरे की। ये देखिए परमिशन मांग रहे हैं रिकॉर्ड की और सारे। अब इसके थ्रू मैं कुछ भी आप स्कैन कर सकते हैं। मैं यहाँ पे एक मोबाइल मैंने रखा हुआ है, इस मोबाइल को ही मैं कैमरे से फ़ोटो खींच रही हूँ। अब ये फ़ोटो खींचने के बाद देखिए ये कुछ सेकंड लेंगे ये प्रोसेस करते हुए। मैं वो प्रोसेसिंग की टेक्निक भी आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए ये खुद से ही मैसेज को पहले इमेज को अपलोड करेंगे, उसके बाद प्रोसेस करते रहेंगे। Few moments you have to wait. कुछ मोमेंट्स वेट करने के बाद ही यहाँ पे आपको देखिए दिखाई दे देगा कि इस फ़ोन के डिटेल। ऐसे आप कोई भी चीज़, सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक्स गुड्स नहीं, कुछ भी चीज़ के कैमरे से फ़ोटो खींचिए और उसका सारे डिटेल्स आप पता कर ले सकते हैं। ये बहुत ही खास और यूनिक है। देखिए यहाँ पे आपको दिखा दे रहा है, ये ब्लैक एलजी का फ़ोन है। तो इस तरीके से सारे डिटेल्स आपको मिल जाएंगे। कैमरे हो सकते हैं, लैपटॉप हो सकता है, आपके कोई और भी सामान हो सकता है, ज्वेलरी हो सकता है, सब कुछ के। ये है हमारा फर्स्ट एप्लीकेशन। नेक्स्ट जो एप्लीकेशन है वो है हमारा, जी हाँ, ये है हमारे नेक्स्ट एप्लीकेशन सजम। देखिए ये भी आपको प्ले स्टोर से ही मिल जाएंगे। मैं स्क्रीन पे लिख के भी दे रही हूँ हर एक एप्लीकेशंस के नेम। ये सजम एप्लीकेशंस क्या है, अगर आप कहीं पे भी कोई म्यूज़िक सुन रहे हैं, आपको अच्छे लग रहे हैं, लेकिन आप उस म्यूज़िक के नाम नहीं जानते हैं, कहाँ से आप वो सुन सकते हैं वो आपको नहीं पता, तो इस एप्लीकेशन एक ऐसे यूनिक एप्लीकेशन है, उसको वहाँ पे ऑन कर दीजिए, वो जस्ट लिसन करेंगे उस म्यूज़िक के और डिटेल दे देंगे, और जहाँ से आप उसको प्ले भी कर सकते हैं। है ना ये बहुत ही खास और यूनिक, क्योंकि बहुत से ऐप्स में तो आपके बहुत से इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगे, लेकिन जस्ट कहीं पे भी आप जा रहे हैं, सुन रहे हैं और उस म्यूज़िक के एक बार लिसन करके ही उसका डिटेल ले लेना और उसको अपने मर्जी से सुनना, ये तो खास ही है ना। इस वजह से ये एप्लीकेशन भी, और ये एप्लीकेशन भी फ्री है। इस एप्लीकेशन को मैं यूनिक एप्लीकेशंस के कैटेगरी में ही रखी हूँ। ये एक बहुत ही मुझे तो मज़ा देता है, आपको भी शायद ज़रूर देगा।
मैं हर एक एप्लीकेशंस को अनइंस्टॉल करके आपको इंस्टॉल करके और उसको यूज़ करने की पूरा तकरीब, पूरा क्या क्या डिटेल है दिखा देती हूँ ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। देखिए ये है हमारा सेकंड एप्लीकेशन। इस सेकंड एप्लीकेशन भी मोर और लेस इंस्टॉल हो चुका है। इसके और एक खासियत आपको बता दूं, यहाँ पे जो ऑप्शंस रहते हैं वहाँ से आप अगर, ये फ्री तो है, और ये अगर आपके ऑप्शंस सर्च करेंगे तो वहाँ से आपको ऑफलाइन म्यूज़िक सुनने का भी ऑप्शन मिल जाएंगे। तो इसलिए अनदर कैटेगरीज में यूनिक है। यूनिक तो इसलिए है कि आपको, आप कहेंगे कि म्यूज़िक के डिटेल तो बहुत से जगह से मिल सकता है, म्यूज़िक के डिटेल्स मिल सकता है, तो लेकिन उसको सर्च करने के लिए आपको कुछ डिटेल्स देना पड़ता है। यहाँ पे सिर्फ आप रास्ते चल रहे हैं या कहीं पे भी कुछ कान में आया आपको ये अच्छा लगा तो आप तुरंत उसको इस ऐप्स के थ्रू लिसन करवा दीजिए और वो डिटेल आपको पहुंचा दे रहा है और उसको सुनने का भी ऑप्शन दे रहा है। इसलिए इसको मैं खास बोल रही हूँ। शायद आपको भी खास लग रहा है। देखिए ये इंस्टॉल हो चुके हैं, मैं इसको अभी ओपन कर रही हूँ। मैं हर एक इंस्टॉल करके ओपन करके ही आपको दिखाती हूँ। देखिए ये ओपन हो गया। ओपन हो जाने के बाद ये आपसे थोड़ा ऑडियो की परमिशंस मांगेंगे। वो परमिशंस देने के बाद ये देखिए ये ऐप्स हो गया। ये जो बीच में रखा हुआ है ना एस टाइप के, यहाँ पे आपको प्रेस करना है। ये प्रेस करते हुए ऑडियो लिसन करेंगे। लिसन करने के बाद इसका जो डिटेल्स है ये आपको दे देगा। सिर्फ डिटेल देने के नहीं नहीं आप चाहे तो उसको प्ले कर सकते हैं, ऑफलाइन भी प्ले कर सकते हैं। देखिए मैंने कुछ इसको दे रही हूँ, ये लिसनिंग हो रहा है। पहले मैं शो शो नहीं हुआ, फिर से मैं लिसन कर रही हूँ। ये देखिए ये दे दिए, ठीक है। अब इस म्यूज़िक में आप क्लिक करेंगे तो ओपन इन म्यूज़िक आपको डिटेल मिल जाएंगे, है ना। तो ये था हमारा नेक्स्ट सेकंड वाला एप्लीकेशन जो भी बहुत यूज़फुल लगा है और मुझे तो बहुत पसंद है, शायद आपको भी पसंद आ रहा है। अगर आपको पसंद आ रहा है तो क्या करना है आपको, जी हाँ, इतना ढूंढ ढूंढ के और इतने अच्छे अच्छे ऐप्स आपके लिए ले आते हैं, आपको पसंद भी आते हैं, तो एक लाइक तो मेरे वीडियो में भी करना चाहिए। उसके साथ ये आपके दोस्तों से भी आप शेयर कर सकते हैं वीडियो, ताकि उन लोगों को भी इस ऐप्स, ये सारे ऐप्स नहीं ऐसे ही वीडियोस की जानकारी मिले। और हाँ, ये खास एप्लीकेशंस रिलेटेड या एजुकेशन रिलेटेड आपको वीडियोस अगर चाहिए तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना पड़ेगा और उसके पास में रखे हुए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे ऐसी वीडियोस का। तो चलिए हम नेक्स्ट एप्लीकेशन के ओर चलते हैं, क्योंकि हमारा काम है आज यूनिक एप्लीकेशन को सर्च करना। नेक्स्ट एप्लीकेशन जो है वो है पोस्टरॉइड्स। ये तो एक बहुत ही खास एप्लीकेशन है जो लोग कोई भी पोस्ट दे रहे हैं अपने फेसबुक में, इंस्टाग्राम्स में, तो वहाँ पे आप लोगों को क्या करना है, बहुत से कुछ भी टाइप करके उसको एडिट कर सकते हैं, उसका बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं, इतने सारे ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। तो पोस्टर देने के लिए ये बहुत ही मज़ेदार है। इसको आप परचेज ऑप्शन भी रहते हैं, आप फ्री भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने आपको पहले ही कही हूँ कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा एप्लीकेशंस जो यूज़ करती हूँ और आपको दिखाती भी हूँ, वो फ्री रहते हैं। देखिए इसका भी डिटेल्स आपको मैं दिखा देती हूँ, इसका रेटिंग और इसका कितने लोगों ने डाउनलोड की है, ये ऑप्शंस आपको मिल रहा है स्क्रीन से। तो ये कितने यूनिक सा है, इसको मैं अभी आपको दिखा देती हूँ। ये बहुत ही खास और यूनिक इस वजह से है क्योंकि आपको जब पोस्टर डिज़ाइन करते हैं या कोई भी आप किसी को व्हाट्सएप में भी किसी को विश करना चाहते हैं तो आपको क्या करते हैं, आप सर्च आउट करते हैं गूगल से या कहीं से, लेकिन ये यहाँ से कुछ ज़रूरी नहीं है, अपने हिसाब से आप लिखिए और अपने हिसाब से आप पोस्टर या कोई भी मैसेज अपने हिसाब से आप टाइप करके उनको भेज सकते हैं। ये बहुत ही मज़ेदार तरीके से होता है। देखिए मैं अब इसको ऑन करके दिखा देती हूँ। ये देखिए ऑन हो गया। यह बहुत से कैटेगरीज यहाँ पे दिया हुआ है। अपना कैनवास आप कितना साइज़ को चाहते हैं वो भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से। इसके साथ में स्टाइल आप मेंशन कर सकते हैं, बैकग्राउंड में आप कुछ भी दे सकते हैं अपने हिसाब से, बैकग्राउंड आप चेंज कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे बैकग्राउंड चेंज करने के लिए या कुछ भी करने के लिए आपको परमिशंस मांगेंगे, परमिशन तो आपको देना पड़ेगा। ये देखिए साइज़ चेंज कर रहे हैं आप, कुछ लॉक दिखाई दे रहे हैं कि वो अगर आप परचेस करेंगे तभी आपको देंगे, नहीं तो आप फ्री में भी यूज़ कर दीजिए, बाकी तो सारे हैं ना आपके पास ऑप्शंस। ये देखिए यहाँ पे कुछ लिखा हुआ, पहले से जो लिखा हुआ था वैसे ही दे रही है। आप यहाँ से उसको चेंज करके अपने हिसाब से अपने अर्निंग्स आपका कुछ भी ले सकते हैं। आप इसका बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे कुछ बैकग्राउंड्स दिया हुआ है, अपने हिसाब से आप कोई भी बैकग्राउंड्स ले सकते हैं। देखिए ले लिए। अब यहाँ पे जो लिखा हुआ था वो था, अब आप चाहते हैं कि उसको डिलीट कर दीजिए, करके अपने हिसाब से कुछ लिख लीजिए। देखिए मैं टाइप करके दिखा रही हूँ, मैं गुड मॉर्निंग जस्ट टाइप करके दिखा रही हूँ आपको।
अब इसको आप चेंज कर सकते हैं। ये देखिए गुड मॉर्निंग ऐसे लिखे, बीच में या नीचे में या ऊपर में, कैसे स्टाइल हो, ये सारे चीज़ें आप चेंज कर रहे हैं, बैकग्राउंड अपने हिसाब से दे रहे हैं। तो इस तरीके से आप अपने पोस्टर्स को खुद से क्रिएट कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे मैं सारे ऑप्शंस थोड़ा थोड़ा दिखा दे रही हूँ आपको। ये देखिए इसका विजिबिलिटी जिसको आप फोकस करना चाहें। यहाँ पे बहुत से लैंग्वेज भी दिया हुआ है, आप अपने हिसाब से अपना लैंग्वेज भी चूज़ कर सकते हैं, उस लैंग्वेजेस में आप पोस्टर बना सकते हैं। ये सारे ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे इस ऐप्स में। तो है ना ये यूनिक एंड ख़ास। अब तीन ऐप्स मैं दिखा चुकी हूँ, अब मैं चलती हूँ अपने चौथे यूनिक सा ऐप्स के तौर। चौथा जो ऐप्स है वो भी बहुत ही ख़ास और बहुत ही यूनिक ऐप्स है। तो चलिए उसको देखते हैं। अगर वो भी आपको पसंद आ गए तो, तो आप लाइक की कैसी हेल्प नहीं करेंगे, कैसा लगा वो भी आप आपसे कमेंट बॉक्स में शेयर करेंगे। आपको अगर और भी कुछ ऐप्स रिलेटेड इंफॉर्मेशन चाहिए तो उसके लिए ज़रूर हमें कमेंट्स कर दीजिएगा, हम लोग कोशिश करेंगे कि आपको उस बारे में बताएं। अब मैं दिखाती हूँ आपको फोर्थ ऐप्स के। ये फोर्थ ऐप्स जो है वो भी बहुत ही ख़ास एक ऐप्स है। उस ऐप्स के थ्रू आप क्या करेंगे, आपके मोबाइल को फुल्ली कंट्रोल कर सकते हैं। बहुत छोटा सा ऐप्स है लेकिन तब भी अपने मोबाइल को आप कंट्रोल कर सकते हैं। ये है हमारे नेक्स्ट, जिसको मैं कहती हूँ यूनिक कंट्रोल ऐप्स। ये ऐप्स जो है बहुत ही छोटा ऐप्स है, लेकिन इसके थ्रू देखिए आपको साइज़ तो यहाँ पे स्क्रीन पे हर एक का मिल ही रहा है। देखिए कितना छोटा 3.7 एम बी का है, लेकिन इस एम इसको थ्रू आप कुछ भी अपने मोबाइल के टोटल कंट्रोल कर सकते हैं। इसमें बहुत से ऐसे ऑप्शन, ऑप्शंस है जिसके थ्रू आप इसको डिफरेंट पर्पस यूज़ कर सकते हैं। अपने डेट्स देख सकते हैं, अपने टेम्परेचर देख सकते हैं, इसके और भी जो भी हमारे दूसरे ऐप्स हैं उसका डिटेल्स पता कर सकते हैं, कब कौन से दिन में उसको ऑन किए थे वो देख सकते हैं, या उसका डिटेल जैसे, अ, वो कैसे यूज़ हो रहा है या कोई नोटिफिकेशंस है वो सारे नोटिफिकेशन को भी आप बहुत अच्छी तरीके से देख सकते हैं। ये सारे ऑप्शंस आपको सिर्फ और सिर्फ एक यूनिक कंट्रोल्स ऐप में ही मिल जाएंगे। देखिए यूनिक कंट्रोल्स ऐप को मैं दिखा दे रही हूँ आपको। जस्ट इसको इंस्टॉल हो गया, इसको ओपन कर दीजिए। मैं इसको कुछ फीचर्स आपको दिखा देती हूँ और बाकी आप भी यूज़ करते करते तो देख ही लेंगे। देखिए ये पहले परमिशंस और वर्जन्स तो दिखाई देगा, देख लीजिए। स्क्रीन को फॉलो करते जाइए प्लीज़, क्योंकि यहाँ पे कुछ चीज़ों को ऑन करना है हमें।
देखिए ये है, इसको आपको येस कर देना है। ऑप्शन दे रहे हैं क्या क्या आप ऑन कर रहे हैं। एक्सेसिबिलिटी, यूनिक कंट्रोल, इन दोनों को ही आपको एनेबल करना है पहले। ये एनेबल करने के बाद परमिशंस मांग रहे हैं, आपको परमिशंस देना तो है ही, अदरवाइज ये काम नहीं करेगा। इसके बाद में आ जाएगा आगे आपका, देखिए ये ऐप्स, हो ये उल्टा खुल गया। मैं आपको इस ऐप्स को खोल के दिखा देती हूँ। ये देखिए ये ऐप्स खुल गया हमारे सामने। अब इसको मैं कंट्रोल करके दिखा देती हूँ सारी चीज़ें। ये देखिए, ये जब मैं ऑन कर दी, यूनिक कंट्रोल को एनेबल कर दी, अलाउ परमिशंस, अब ये काम करना शुरू कर देगा। ये देखिए यहाँ पे एक बार आ गई, एक आइकन आ चुका है। इस आइकन को आप जिस तरीके से शिफ्ट कर रहे हैं, कोई भी नोटिफिकेशन हो, कुछ भी हो, यहाँ से आप एक साथ में इसको देख सकते हैं और इसको यूज़ भी कर सकते हैं। ये देखिए इसको आप जिस तरीके से मूव करेंगे, टेम्परेचर, ये सारे चीज़ें आपको दिखते रहेंगे। तो दोस्तों ये बहुत ही ख़ास ऐप्स थे, कुछ और भी ऐसे ऐप्स लेके आ रहे हैं, तो हमारे साथ में रहिए। जय हिंद, जय भारत।